एसएमसी शिक्षकों को पक्का करने में कई बाधाएँ। आरटीई नियमों में संशोधन, आर्थिक तंगी बड़ा कारण, स्कूलों में सेवाएँ दे रहे 2408 शिक्षक। राज्य के सरकारी स्कूलों में 2408 स्कूल ऐसे हैं जहाँ अनुबंध आधार पर एसएमसी शिक्षक सेवाएँ दे रहे हैं। लंबे समय से ये शिक्षक उन्हें रेगुलर किए जाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार को यदि एसएमसी शिक्षकों को रेगुलर करना है तो उसके लिए अभी कई बाधाएँ हैं। पहला, यह मामला हाई कोर्ट में है। पूर्व भाजपा सरकार ने एसएमसी के लिए बने क्लाज नंबर दस को समाप्त कर दिया था, जिसमें उन्हें हर साल अनुबंध पूरा होने पर एक्सटेंशन लेनी पड़ती थी, लेकिन अब इस क्लाज को समाप्त कर दिया गया है। ऐसे में यह मामला कोर्ट में है कि किस आधार पर पूर्व सरकार ने इस क्लाज को ख़त्म कर दिया। दूसरा, यदि एसएमसी शिक्षकों को रेगुलर करना है तो आरटीई नियमों में भी संशोधन करना होगा। और तीसरी दिक्कत यह है कि सरकार के पास इतना बजट नहीं है कि इन्हें रेगुलर किया जाए। ऐसे में ये बड़े कारण हैं जिनके चलते एसएमसी शिक्षक इतने सालों में भी रेगुलर नहीं हो सके। दूसरी ओर ऐसे दुर्गम क्षेत्र जहां अन्य रेगुलर शिक्षक जाने को तैयार नहीं हैं, वहां पर इन्हीं शिक्षकों की सेवाएँ ली जा रही हैं। पीजीटी, टीजीटी और जेबीटी श्रेणी के एसएमसी शिक्षक स्कूलों में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन फिलहाल सरकार ने उन्हें रेगुलर करने की बात नहीं कही है। वहीं हाल ही में एसएमसी शिक्षक सरकार बजट में उन्हें उनके लिए पाँच सौ रुपये वेतन बढ़ाए जाने से खुश नहीं हैं। दरअसल इन शिक्षकों का कहना कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने उन्हें एक सम्मानजनक वेतन दिए जाने का आश्वासन दिया था, लेकिन उनके वेतन में केवल पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी ही की गई। वे खुश नहीं हैं। पिछले बारह सालों से वे लगातार दुर्गम क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं।